नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Abhyas online class में। दोस्तों मैं हूं कृष्णा और हम लोग आज इसमें बात करेंगे दोस्तों, अगर आप टीटी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। हम लोग दोस्तों हम लोग विज्ञान के प्रश्नों के उत्तर को देखेंगे दोस्तों, वस्तुनिष्ठ प्रकार का क्वेश्चन है उसका प्रैक्टिस सेट क्वेश्चन को कवर करेंगे। दोस्तों मैं इसमें पच्चीस क्वेश्चन बताऊँगा जो है सभी वस्तुनिष्ठ प्रकार का क्वेश्चन है और कभी ना कभी कॉम्पिटिशन एग्जाम में पूछा जाता है। और दोस्तों अधिकतर टीटी एग्जाम में पूछे जाने की संभावना इसकी ज़्यादा है, उन्हीं सेलेक्टेड क्वेश्चन को मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों ये इस वीडियो का जो है पहला पार्ट है, अगर इसका अगला पार्ट मैं लाता रहूँगा। इसके अलावा दोस्तों टीटी के मैंने बहुत सारे वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, मतलब OLd question paper 2014 का, 2017 का और 2011 का, वो भी दोनों पेपर का है दोस्तों, मतलब वर्ग तीन के लिए और वर्ग दो के लिए। तो दोस्तों उसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन के नीचे में दे दिया है, वहाँ से आप क्लिक करके उन सभी वीडियो को आप आसानी से वॉच करते रहोगे। तो दोस्तों अभी तक मेरे चैनल पर आप नए हो तो नीचे आपको रेड बटन दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करके मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। जैसे ही सब्सक्राइब करोगे एक नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, उसे भी क्लिक करके मेरे चैनल की जो है बेल आइकन भी प्रेस कर ले, ताकि मेरे द्वारा दोस्तों जैसे ही इसका अगला पार्ट लाऊंगा आपको पता चल जाएगा नोटिफिकेशन के रूप में कि जो है विज्ञान पार्ट टू का जो है मैसेज जो है अपलोड हो चुका है, वीडियो अपलोड हो चुका है, तो आप उसे तुरंत ही वॉच कर पाओगे दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा ये आज का विज्ञान के 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में।
तो प्रश्न पहला है, दूध से क्रीम निकालने पर उसका घनत्व में क्या अंतर आता है। तो इसके ऑप्शन दिया है, दूध का घनत्व बढ़ता है, दूध का घनत्व घटता है, दूध का घनत्व अपरिवर्तित रहता है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है दूध का घनत्व बढ़ता है, क्योंकि दूध का घनत्व बढ़ता है कैसे है, क्योंकि जैसे ही उसमें क्रीम निकालते हैं तो दूध को क्या करना पड़ता है, उसे उसको गर्म करके उसको क्या करना पड़ता है, उसका वाष्पन करना पड़ता है, जिससे उसका दूध का जल जो है बाहर निकल जाता है और दूध की मात्रा जो होती है वो कम हो जाता है। ऑलरेडी उसका दूध का जो मात्रा है वो कम होगा तो उसका घनत्व में क्या हो जाता है, उसके छोटे छोटे परमाणु जो होते हैं वो निकट आ जाते हैं, तो दूध का घनत्व जो होता है बढ़ जाता है। और घनत्व का मतलब क्या होता है, द्रव्यमान बटे आयतन, मतलब जितना वजन है उसका जो आयतन होना चाहिए उसको उन दोनों के अनुपात को वही क्या कहलाता है, घनत्व कहलाता है। तो इतनी जानकारी हमें इस प्रश्न से मिल गई। तो चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। हाल ही एक हॉर्स पावर एचपी कितने वाट के बराबर होता है? तो एक हॉर्स पावर, हॉर्स पावर बोलते तो अश्वशक्ति, अश्वशक्ति से नापा जाता है। तो इसका ऑप्शन सही उत्तर कौन सा होगा, सात सौ छियालीस वाट जो होता है एक एचपी के बराबर होता है। दोस्तों मोटर को नापा जाता है एचपी में, एक एचपी, दो एचपी, तीन एचपी, चार और चार का तो नहीं होता, पाँच एचपी, छः एचपी और आठ एचपी और दस एचपी। तो इस तरह मोटर होता है, ट्यूबवेल जो बोर लगा रहता है बोर के अंदर। तो यहाँ पास जो रहता है उस मोटर को जो एचपी में नापा जाता है तो एक एचपी का मान कितना होता है, सात सौ छियालीस होता है। तो इस तरह इतनी जानकारी हमें इससे मिल गई। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। हमारे भोजन हमारे भोजन में संरक्षणात्मक खाद्य पदार्थ है। तो हमारे भोजन का भोजन में जो संरचनात्मक खाद्य पदार्थ है वो क्या है? विटामिन एवं खनिज। संरक्षणात्मक मतलब क्या होता है? उस भोजन को अधिक लंबे समय तक सुरक्षित कौन रखता है? वो उसका संरक्षणात्मक खाद्य पदार्थ कहलाता है। तो हमारे शरीर को संरक्षणात्मक खाद्य पदार्थ के रूप में विटामिन एवं खनिज जो होता है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसका सी उत्तर सही है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। हमारे आहार का निम्न में से कौन सा भाग हड्डियों और दांतों की संरचना के लिए आवश्यक है? तो इसका सी ऑप्शन सही है। तो दोस्तों कैल्शियम जो है आ, हमारे हड्डी जो है कैल्शियम से ही मिलकर बना होता है। जो हमारे दांत है, जबड़ा है और हमारे जितने शरीर की जितने भी हड्डी हैं वो किससे मिलकर बना है? कैल्शियम से मिलकर बना है। दोस्तों कैल्शियम से जबड़ा से याद आया, दांत की हड्डी से याद आया कि हमारे सबसे मजबूत हड्डी कौन सा कहलाता है? जबड़े की हड्डी, जिससे हम भोजन को चबाते हैं। तो अगला प्रश्न देखते हैं। एकॉस्टिक एकॉस्टिक विज्ञान क्या है? एकॉस्टिक विज्ञान जो है ध्वनि से संबंधित विज्ञान है, जिसमें ध्वनि के संबंधित जितने भी प्रश्न हैं उससे जानकारी जो होता है उसके बारे में जो अध्ययन किया जाता है वही क्या कहलाता है? एकॉस्टिक विज्ञान, जिसमें क्या है डॉपलर प्रभाव है और अन्य प्रभाव छोटे छोटे हैं, परावर्तन है ध्वनि का और अनुनाद है, ये सब इसमें पढ़ा जाता है। तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? तो प्रकाश तरंग जो है अनुप्रस्थ तरंग होते हैं। तो दोस्तों तरंग क्या होता है? जो तरंग वही होता है जो श्रृंग और श्रृंग और गर्त के रूप में क्या करता है? गमन करता है, वही क्या कहलाता है? तरंग कहलाता है। तो प्रकाश किस प्रकार का तरंग है? वो एक अनुप्रस्थ तरंग है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। पास आती हुई रेलगाड़ी सीटी की आवृत्ति मतलब फ्रीक्वेंसी या तीक्ष्णता बढ़ती हुई जाती है, इस किस घटना के कारण होता है? दोस्तों जैसे ही ट्रेन हमारे पास आती है और उसका आवाज़ धीरे धीरे बढ़ते जाता है, और जैसे ही ट्रेन साया से निकलता है तो और क्या हो जाता है, धीरे धीरे दूर जाने पर उसका आवाज़ कम होता है। तो वो किसके कारण होता है? तो इसको अनुभव सबसे पहली बार कौन किया था? अनुभव तो सब लोग किए ही थे, लेकिन उस बारे में सिद्धांत को प्रतिपादित कौन किया था? डॉपलर ने। तो तब से इसे क्या कहा जाता है? डॉपलर प्रभाव के नाम से जाना जाता है। तो इसका बी ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न, डॉपलर प्रभाव संबंधित है। अभी बताया था दोस्तों डॉपलर प्रभाव क्या होता है, रेल से संबंधित और ध्वनि से संबंधित है। तो इसका ए ऑप्शन सही होगा। तो क्या हो जाएगा? डॉपलर प्रभाव रेल ध्वनि से संबंधित है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। विश्व का प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, यह यह सर्वप्रथम किसने कहा था? तो यह सर्वप्रथम कहा था कणाद ने। किसने कहा था? सर्वप्रथम कहा था कणाद ने। दोस्तों, कणाद जो है भारत के बहुत ही ज्ञानी महापुरुष पुरुष में से गिने जाते हैं, जिन्होंने सबसे पहले बताया था कि पदार्थ कुछ कणों से मिलकर बना हुआ है। लेकिन अभी आधुनिक विज्ञान में जॉन डाल्टन ने क्या कहा कि रदरफोर्ड ने क्या कहा, जो पदार्थ है उसको सूक्ष्मतम कण में और तोड़ा जा सकता है। दोस्तों, कणाद जो है एक वैज्ञानिक ऋषि थे जिन्होंने अब भिक्षा मांगकर अपना भोजन ग्रहण किया करते थे। तो एक बार क्या हुआ, उनको बहुत भूख लगी थी, तो भूख लगी थी तो वो कहाँ गए, खेत गए और खेत में जाकर छोटे-छोटे जैसे वहाँ के खेत में से किसान अनाज को उठा लिया था, उठाने के बाद वहाँ पास कुछ अनाज उस खेत में पड़ा हुआ था, तो उस पदार्थ जो कण है छोटे-छोटे अनाज के कण थे, उसी को उठा उठाकर वो अपना भोजन के रूप में ग्रहण करने लगा। तो उस भोजन के रूप में ग्रहण करने लगा तो उसके बाद उन्होंने सोचा कि क्या इससे और छोटा कण हो सकता है, तो उन्होंने यही निष्कर्ष निकाला कि इससे छोटा और कण और नहीं हो सकता, लेकिन वो बहुत साल पहले की बात है। तो उसने यही निष्कर्ष निकाला। तो उस तब से क्या होता है, सूक्ष्मतम कण किससे मिलकर बना है, ये सिद्धांत किसने दिया, भारत के ऋषि कणाद ने दिया है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन होता है। अमोनियम क्लोराइड क्या होता है, N H four C L, इसका फार्मूला है दोस्तों N H four C L, जिसे क्या कहा जाता है, ammonium chloride. N H four क्या है, क्षार में आता है, और क्लोराइड क्या है, हल्का सा अम्लीय होता है। तो इसकी मात्रा किसमें ज़्यादा है, क्षारीय में ज़्यादा है, तो ये क्या हो जाएगा, क्षारीय है। तो अमोनियम क्लोराइड क्या है, एक क्षारीय जलीय विलयन है। जल में घोलने पर क्या हो जाता है, पूरी तरह से क्षार के रूप में होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। आदर्श गैस की ऊर्जा निर्भर करती है। आदर्श गैस की ऊर्जा निर्भर करती है किस पर निर्भर करती है, मोल की संख्या पर। आदर्श गैस की ऊर्जा जो है पूरी ऊर्जा किस पर निर्भर करती है, दाब पर करती है, नहीं करती। क्यों नहीं करती, क्योंकि आदर्श गैस क्या होता है, दाब का उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। उसी तरह आयतन का और ताप का कोई उसमें प्रभाव ऊर्जा के ऊपर, उसके ऊर्जा के ऊपर प्रभाव नहीं पड़ता। लेकिन ऊर्जा निर्भर करती है किस पर, मोल की संख्या पर। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? निम्नलिखित में से विद्युत का सबसे अच्छा चालक माना जाता है किसे, चांदी को। क्योंकि चांदी में क्या होता है, केवल और केवल क्या होता है, एक ही मुक्त इलेक्ट्रॉन क्या होता है उसमें उपस्थित होता है, जो क्या होता है इलेक्ट्रॉन। अब इलेक्ट्रॉनों का गमन ही क्या कहलाता है, विद्युत धारा कहलाता है। जैसे ही कोई इलेक्ट्रॉन क्या करता है, एक से दूसरे ओर गति, जैसे इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है तो धारा किधर बहेगी, इस साइड बहेगी। मतलब एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि इलेक्ट्रॉन धारा किस ओर बहता है? तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन जिधर गति करता है उधर, या इलेक्ट्रॉन की विपरीत दिशा में, या फिर दोनों, या फिर इनमें उपरोक्त में से सभी। तो दोस्तों वो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन के विपरीत दिशा में विद्युत का चालन होता है। उसके बाद क्या होता है, चांदी में मुक्त ऊर्जा बहुत कम होती है, इस वजह से चांदी क्या होता है, विद्युत का सबसे बड़ा सुचालक माना जाता है। उसके नंबर बाद क्या आता है, तांबा, उसके बाद है एल्यूमिनियम, उस तरह ये बढ़ते हुए क्रम में है। तो दोस्तों इसमें है डी ऑप्शन सोना। तो सोना क्या है, सोना जो है एक कुचालक के भांति व्यवहार करता है। सोना में विद्युत का चालन नहीं होता, क्योंकि वो क्या है, एक क्योंकि इसमें उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉन या होल की संख्या एक भी नहीं होती, इस वजह से इसमें वो चालन नहीं होता। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, बेवकूफ़ों का सोना या झूठा सोना के नाम से किसे जाना जाता है? तो बेवकूफ़ों का सोना या झूठा सोना किसे नाम कहा जाता है? आयरन पायराइट्स। आयरन पायराइट्स को क्या कहा जाता है? झूठा सोना या बेवकूफ़ी का सोना। दोस्तों आयरन जो पायराइट है, आयरन पायराइट बिल्कुल सोने की तरह दिखता है, उसमें जो ऐसा लगता है कि आप रियल में ही सोने को पकड़े हो, तो ऐसा कहा जाता है कि इसे झूठा सोना या बेवकूफ़ों का सोना। तो उसी तरह काला सोना के नाम से किसे जाना जाता है? प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है कि काला सोना किसे कहा जाता है। तो काला सोना किसे कहा जाता है? काला सोना कहा जाता है कोयले को, जिसमें क्या होता है, कार्बन पूरी तरह से निर्मित, उसमें निर्मित होता है और बेचने वालों को उससे बहुत फ़ायदा होता है। किसको? क्योंकि पूरे राज्य सरकार को है और पूरे केंद्र सरकार को सबसे अधिक मुनाफा किससे हो रहा है? अभी कोयले के उत्पादन से हो रहा है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, मिनी माता रोग किस कारण से होता है? मिनी माता जो रोग है वो है पारा से होता है। जब कोई शरीर में कुछ पारा की हल्की सी मात्रा चली जाए तो व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। तो उसी संबंधित क्या होता है, पारा से, पारा के संबंधित जो रोग होता है वो क्या कहलाता है? मिनी माता रोग का कारण बनता है। पारा को इंग्लिश में क्या कहते हैं? मरकरी। मरकरी का जो आवर्त सारणी में उसका जो सिंबल है वो क्या है? एच जी है। और इसका जो परमाणु क्रमांक है वो है अस्सी। परमाणु क्रमांक अस्सी है जो है मरकरी। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, सफ़ेद सोना के नाम से किसे जाना जाता है? सफ़ेद सोना के नाम से किसे जाना जाता है? तो वो है प्लेटिनम। प्लेटिनम जो है बहुत ही महंगी धातु है दोस्तों, इसे सफ़ेद सोना के नाम से जाना जाता है। प्लेटिनम एकदम वाइट, एकदम चांदी जैसे दिखता है, मतलब उसी से संबंधित होता है, चमकदार होता है प्लेटिनम, बहुत ही महंगी धातु है ये। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मानव मस्तिष्क कितने ग्राम का होता है? मानव मस्तिष्क जो है तेरह सौ पचास ग्राम का होता है। मतलब जो जिसमें आप देखें अगर कोई मानव का मस्तिष्क है उसमें क्या रहता है, ऊपर में एक ऐसा ऐसा घुमा हुआ रहता है, वही क्या कहलाता है, उसका मस्तिष्क। पूरे शरीर का नियंत्रण किससे होता है? इसी मस्तिष्क से होता है। और मस्तिष्क को दो भागों में बांटा गया है, एक होता है अग्र मस्तिष्क, मध्य, दो तीन भागों में, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्चिम मस्तिष्क, इस तरह बांटा गया है। तो अगर इसे ऊर्ध्वाधर काटा गया है, है ना, तो अगर इसे इस तरह से काटा जाए तो क्या हो जाता है, ये एक होता है बायां मस्तिष्क और होता है दायां मस्तिष्क। इस तरह मस्तिष्क को समझने के लिए इसे दो अलग-अलग भागों में बांटा गया है। दोस्तों मस्तिष्क को समझना बहुत ही जटिल है क्योंकि इसमें सारे शरीर का क्रियान्वयन इसी मस्तिष्क में होता है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, सूर्य की रोशनी में हम प्राप्त करते हैं, क्या प्राप्त करते हैं? Vitamin D. तो दोस्तों सूर्य की रोशनी से हम विटामिन डी प्राप्त करते हैं। कैसे प्राप्त करते हैं? क्या सूर्य में वो ऐसा होता है जो विटामिन डी हमें मिलता है? ऐसा नहीं है दोस्तों, क्योंकि हमारे जो बॉडी है, हमारा जो शरीर है, हमारा जो शरीर है उसमें क्या रहता है, जो स्किन है, स्किन में क्या होता है, ऑलरेडी जो वो उसके मेलानिन होता है, जो मेलानिन उपस्थित होता है, उसी उपस्थिति के कारण जब सूर्य का प्रकाश क्या होता है, जब सूर्य का प्रकाश इसमें पड़ेगा, स्किन में पड़ेगा, तो हमारे शरीर में ऑलरेडी जो मेलानिन है वहाँ से एक्टिव होगा कौन सा, विटामिन डी को एक्टिव करता है सूर्य का प्रकाश। तो लेकिन इसे यही कहा जाता है कि हमें सूर्य से क्या मिलता है, विटामिन डी प्राप्त होता है। और विटामिन डी प्राप्त होने का जो समय है वो लगभग 11 से दोपहर के 1 बजे तक है, क्योंकि उसी समय क्या होता है, विटामिन डी को एक्टिव करने के लिए पर्याप्त तापमान मिल जाता है। लेकिन कई लोग कहते हैं कि ये विटामिन डी है, विटामिन डी मॉर्निंग में मिलता है, तो ये पूरी तरह से गलत है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि क्या है? तो मनुष्य की छोटी ग्रंथि क्या है, प्यूट्रिस, पिट्यूटरी ग्रंथि क्या है, सबसे छोटा है। तो दोस्तों कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि ये पिट्यूटरी ग्रंथि शरीर के कौन से भाग में पाया जाता है और इस पिट्यूटरी ग्रंथि का काम क्या है। तो अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा जीव मिट्टी के उर्वरकता को बनाए रखता है? मिट्टी की उर्वरकता को कौन बनाए रखता है? तो इसका बी ऑप्शन सही है, केंचुआ। क्योंकि दोस्तों केंचुआ को क्या कहा जाता है, किसान का साथी। क्योंकि केंचुआ जो है जब किसी खेत में से अगर वो किसी मिट्टी को खाता है, मिट्टी को अगर क्या कर रहा है वो खाता है, तो उसका जो खाने के बाद क्या करता है, उस मिट्टी को पचाता है और मल के द्वारा उस मिट्टी को बाहर उसी खेत में छोड़ते जाता है। तो वो इस तरह से जो खेत है वो क्या होता है, पूरी तरह से उपजाऊ हो जाता है। तो केंचुआ क्या है, मिट्टी, केंचुआ जो है उर्वरकता बढ़ाने में सहायक है। किसकी, मिट्टी की। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, रेडियो कार्बन काल निर्धारण किससे संबंधित है? रेडियो काल जो निर्धारण जो है वह जीवाश्म से संबंधित है, जिसे क्या करते हैं, कार्बन चौदह के नाम से जानते हैं। कार्बन चौदह क्या है, किसी भी पदार्थ की कितने पुरानी चीज़ है उसको निर्धारित करने में कार्बन चौदह निर्माण किया जाता है। मतलब वो क्या होता है, कार्बन जैसे कोई भी चीज़ जो है हमेशा कुछ ना कुछ कार्बन से ही मिलकर बनता है। तो दोस्तों हर चीज़ कार्बन से ही मिलकर बना है, क्योंकि कुछ तत्व और कुछ यौगिक हैं वो ही जो है कार्बन से मिलकर नहीं बने हैं, लेकिन पूरे हर पदार्थ में मिश्रण है उसमें कार्बन पाया जाता है। अगर दोस्तों अगर कोई भी चीज़ को आप जलाते हो तो काला हो जाता है। काला होने का कारण क्या है? क्योंकि उसमें कार्बन उपस्थित है, इसी कारण वो क्या होता है, काला होता है। तो जीवाश्म ईंधन जो है, अगर कोई पदार्थ क्या है बहुत साल तक ज़मीन में पड़ा है तो उसमें कार्बन जो है उसकी उपस्थिति धीरे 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 क्या होती है, कम होती है। उसी से आंक कर कार्बन चौदह के माध्यम से रेडियो कार्बन काल निर्धारित किया जाता है कि वो कितना साल अरब या कितना साल लाख या कितना साल पुराना है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहा जाता है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहा जाता है? शुष्क बर्फ। शुष्क बर्फ जैसे आप देखे हो दोस्तों, बर्फ तो जानते ही होंगे, जो फ्रिज से निकलता है, जो आइसक्रीम बर्फ़ के रूप में आप यूज़ करते हैं, है ना, छोटे छोटे आइस के बाइट छोटे छोटे, वो क्या है, उसी तरह क्या होता है, शुष्क बर्फ़ होता है। शुष्क बर्फ़ क्या होता है, वो भी एक कार्बन डाइऑक्साइड का एक ठोस रूप होता है, जो एक सफ़ेद सफ़ेद होता है और धुआं वहाँ से निकलते रहता है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। आलू उदाहरण है, आलू उदाहरण है किसका उदाहरण है? रूपांतरित जड़ का, रूपांतरित पत्ती का, रूपांतरित तने का, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सी ऑप्शन सही है। ये क्या है, रूपांतरित तने का ही उदाहरण है। तो दोस्तों उसी तरह क्या है, प्याज। प्याज तो आप देखे ही होंगे, तो प्याज भी क्या है, एक जैसे क्या है ये मान लो प्याज है, तो ये प्याज क्या है, एक तना है, क्योंकि नीचे का क्या है, जड़ है, ऊपर की शाखा और पत्ती है। तो ये क्या है, उसी तरह प्याज भी एक तने का रूपांतरित रूप है। उसी तरह आलू भी है, आलू भी किसका रूप है, तने का। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। बिजली के बल्ब का फिलामेंट किस तत्व से बना होता है? जो बिजली का जो बल्ब है, बिजली का आप देखे ही होंगे, लेकिन उसमें क्या लगा रहता है, एक बल्ब लगा था जिसे क्या कहा जाता है, फिलामेंट। और ये फिलामेंट किसका बना रहता है, टंगस्टन धातु का बना होता है। इसका गलनांक दोस्तों बहुत ज़्यादा उच्च होता है, इस कारण क्या होता है, इसमें ये तापमान में क्या होता है, नहीं जल पाता। मतलब जब इसमें, जब इस बल्ब में क्या किया जाता है, विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है एक प्लस और एक माइनस से, तो क्या हो जाता है, इसमें से उस ये गल कर नहीं टूटता। लेकिन क्या होता है, यहाँ से उष्मा बाहर निकलना शुरू हो जाता है। तब ये क्या करता है, और अंदर में क्या भरा रहता है, नियॉन और आर्गन जैसे अक्रिय गैस इसमें भरा होता है। तो इसमें आया है टंगस्टन, तो टंगस्टन इसमें आया है, तो टंगस्टन का जो सिंबल है आवर्त सारणी में, तो आवर्त सारणी में इसका है टंगस्टन का डब्लू से शो किया जाता है। और इसका जो आवर्त सारणी में इसका जो क्रमांक है वो है चौहत्तर, चौहत्तरवें नंबर का ये महत्वपूर्ण और धातु के नाम से इसे जाना जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, वर्षा की बूंदें गोलाकार क्यों होती है? तो वो वर्षा की बूंदें होती है पृष्ठ तनाव के कारण गोलाकार होती है। दोस्तों आप जैसे ही आप देखे होंगे वर्षा की जैसे बूंद ऊपर से आता है, जैसे ऊपर से आएगा तो क्या हो जाता है, वो गोलाकार में रहता है। गोलाकार में क्यों रहता है? क्योंकि उसका पृष्ठ तनाव उसको बीच में केंद्र के रूप में क्या करता है, उसको पूरी तरह से खींच के रखता है। अगर मान लो क्या है, वो एक चौकोना रहेगा क्या, क्योंकि देखो इसको खींचने के लिए अलग-अलग दिशाओं में अलग-अलग दूरी पर इसको आना पड़ेगा, क्योंकि ये जो संभव नहीं है। इसी कारण गोला जो बूंद है वो क्या होता है, गोले के रूप में होता है। जैसे कोई गाड़ी का वाहन जो है वो पीछे चलते रहता है कीचड़ में, तो क्या होता है उसमें से जो बूंदें जो बाहर आती है वो क्या, वो भी क्या रहता है, गोलेकार के होता है। तो दोस्तों मेरे इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन जो है पच्चीसवें नंबर का क्वेश्चन, लालटेन या लैंप की बत्ती में तेल किस कारण ऊपर चढ़ता है? दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर तो आप सभी जानते ही होंगे। तो इसमें जो ऊपर में बत्ती में जो चढ़ता है वो केशिकत्व के कारण चढ़ता है। कि अब इसमें केशिकत्व क्या होता है, एक नली आप शायद देखे होंगे जिसे केशिका नली कहा जाता है, जो बहुत पतला होता है, लगभग वो एक उंगली के बराबर होता है, वो बहुत ही पतला होता है। तो दोस्तों जैसे ही उसे डुबा दिया जाता है किसी चीज़ पर, किसी पानी के अगर चीज़ पर डुबाया जाता है तो पानी क्या होता है, अपने आप ऊपर चढ़ने लगता है। अगर क्या है, एक मान लो एक छोटा सा थाली लेते हैं, थाली में क्या लेते हैं, एक कलर वाला पानी, उस कलर वाले पानी में क्या करो आप, एक चाक को ऊपर उल्टा खड़ी करके रख दो, तो क्या हो जाता है, धीरे धीरे पानी ऊपर चढ़ने लगता है। क्यों चढ़ने लगता है? क्योंकि उसमें छोटे छोटे छिद्र होते हैं, जिसकी वजह से वो पानी ऊपर चढ़ने लगता है। और वो क्या हो जाता है, इस तरह उसमें जो उसी तरह लालटेन और लैंप में जो है बत्ती में तेल चढ़ने का कारण क्या है, केशिकत्व का इसका कारण है। तो दोस्तों मेरे इस ये पूरे 25 क्वेश्चन आपको कैसे लगे, कितने के उत्तर आप जानते थे, नीचे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। और साथ ही साथ ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। मेरे इस चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं, मेरे इस चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी दोस्तों ऑन करना ना भूलें, ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया इसका नेक्स्ट वीडियो आप, आप तुरंत ही पा सकें। ये मेरा वस्तुनिष्ठ साइंस का 25 क्वेश्चन का पहला पार्ट है। अगला पार्ट मैं और लाऊंगा, इसे आप ज़रूर देखिए। तो मेरे इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.